हेलो एवरीवन, मैं हूँ Priya M G from Raja Rani coaching. आप सब लोगों की डिमांड की वजह से हम placket patti का दूसरा वीडियो लेके आए हैं। तो अभी हम planket patti बनाना स्टार्ट करेंगे। अभी हम planket patti बना रहे हैं तो उसके लिए हमें जहाँ तक planket patti की लेंथ रखनी है वहाँ तक हम लेंथ का मार्क करेंगे। तो अभी मैंने यहाँ पे मार्क किया है सिक्स एंड हाफ इंच पे। इसके बाद में हमें जितनी planket patti रेडी चाहिए उसका हमें हाफ करना है। अभी मुझे वन इंच की planket patti रेडी चाहिए तो उसका मैं हाफ करूँगी तो मुझे मिलेगा हाफ इंच। तो सेंटर वाली लाइन से हमें मार्क करना है हाफ इंच में थोड़ा सा कम। इसी तरह से सेम टू सेम हम दूसरी साइड भी हाफ इंच में थोड़ा सा कम उतना रख के मार्क करेंगे। और जहाँ तक हमने लेंथ लिए वहाँ से भी नीचे हमें हाफ इंच में थोड़ा सा कम ऐसे करके मार्क करना है। अब देखो कि टोटल मार्किंग हमारा एक लाइन जितना कम होगा। जैसे कि टोटल पट्टी हमारी वन इंच की है, पर अभी मैंने वन इंच में एक लाइन जितना कम मार्क किया है क्योंकि उतना स्टिच में जाएगा तो हमें परफेक्टली कवर पॉइंट मिलेंगे। तो ए वाले पॉइंट को ध्यान में रखना जरूरी है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे मार्क किए। अभी हम यहाँ पे कट करेंगे। तो सेंटर वाली जो लाइन है वहाँ पे हमें कट करना है। यहाँ से हम क्रॉस कट करेंगे और इसी तरह से सेम टू सेम हम दूसरी साइड भी क्रॉस कट लगाएंगे। तो इस तरह से हमने कट लगा दिया है। अभी हम planket patti कितनी रेडी करें तो हमारी जितनी लेंथ रेडी है उसका हमें पहले डबल करना है, उससे हम टू इंच जितना ज़्यादा रखेंगे क्योंकि हमारे यहाँ पे विथ में भी हमें स्टिच लगानी है। और ऐसे हम planket patti की विथ कितनी रखें, हमें planket patti रेडी चाहिए वन इंच, तो वन इंच आगे की साइड दिखेगा, वन इंच हमारा पीछे की साइड दिखेगा और दोनों साइड हमारा हाफ हाफ इंच स्टिच में जाएगा। तो हमें planket patti टोटल कट करनी होगी थ्री इंच। और सब planket patti में यहाँ पे हाफ इंच ही स्टिच में नहीं जाएगा, हमें स्टिचिंग का कितना ऐड करना है। जैसे कि वन इंच की हमें planket patti रेडी चाहिए तो उसका हाफ हमारा स्टिच में जाना चाहिए यानी हाफ इंच, इसलिए मैंने यहाँ पे हाफ इंच लाइन का मार्क किया है। पर समझो कि हमें पॉइंट सेवेंटी फाइव ही planket patti रेडी चाहिए तो पॉइंट सेवेंटी फाइव का हाफ कितना होगा, पॉइंट ट्वेंटी फाइव के ऊपर एक लाइन। तो फिर मुझे यहाँ पे मार्क करना होगा पॉइंट ट्वेंटी फाइव के ऊपर एक लाइन, इसमें थोड़ा सा कम। इसी तरह से हमें जितनी planket patti रेडी चाहिए उसका हाफ करके हमें यहाँ पे मार्क करना है। यही मेथड को फॉलो करके कितनी भी साइज़ की आपको planket patti रेडी करनी है तो आप कर सकते हो। अभी हम planket patti को स्टिच कैसे करना है वो देखेंगे। अभी हम planket patti को ओपन करेंगे।
यहाँ पे हमने जो फैब्रिक कट किया है इसके ऊपर रखना है। राइट साइड हमारी साइड होना चाहिए और placket patti में तो दोनों साइड राइट ही होगा, अंदर की साइड रॉन्ग फैब्रिक होगा। तो जो हमने मार्क किया है वो हमारी placket patti के एकदम कट टू कट होना चाहिए। इसको हम फोल्ड करेंगे, हमारा मार्किंग है वो दिखना नहीं चाहिए। हाफ इंच में थोड़ा सा कम रखा था तो वो उतना हमारा कवर हो जाएगा। और यहाँ से हमें स्टिच लगाना स्टार्ट करना है। और जहाँ पे भी हमारा पॉइंट बन रहा है तो पॉइंट को भी हम अंदर की साइड परफेक्टली कवर करेंगे। बहुत ज़्यादा फैब्रिक हमारा अंदर की साइड नहीं जाना चाहिए और बहुत कम भी नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे हमने placket patti में स्ट्रेट स्टिच लगा दी है। उसके बाद हम इसको कितना क्रॉस फोल्ड करेंगे, दूसरे साइड वाली पट्टी एकदम ऐसे परफेक्ट स्ट्रेट होनी चाहिए। तो इतना हम इसको क्रॉस फोल्ड करेंगे तो यहाँ पे अपने आप इस तरह से क्रॉस पॉइंट बनेगा। अब इसके बाद में यहाँ पे हमें ये हमारा जो क्रॉस पॉइंट बना है उसका हमें सेंटर लेना है। तो क्रॉस पॉइंट मेरा बना है वन एंड हाफ इंच में थोड़ा सा कम, तो इसका हम इस तरह से सेंटर लेंगे। सेंटर पे हमें एक मार्क करना है और जहाँ पे हम मार्क करेंगे वहाँ से ही हमें टर्न करना है। तो यहाँ सेंटर पे हमने मार्क कर दिया। अब यहाँ जहाँ हमने मार्क किया है वहाँ से ही मैं इसको टर्न करूँगी तो यहाँ पे हमें पॉइंट एकदम परफेक्ट मिलेगा। अब जहाँ पे हमारा ये पॉइंट बना है उससे हम वन इंच ऊपर जाएंगे। यहाँ से ही हमें स्टिच लगाना स्टार्ट करना है। पहले हम लॉक लगाएंगे, स्टिच को आगे तक लेके जाएंगे, स्टिच को नीचे की साइड लेके जाना है। वापिस हम पॉइंट ट्वेंटी फाइव पे स्टिच लगाएंगे। यहाँ पे हमें लॉक लगाना है, स्टिच को हम नीचे की साइड लेके जाएंगे। जहाँ पे भी हमारा पॉइंट बना है उसके ऊपर हमें स्टिच लगा देनी है। जितने भी थ्रेड एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर देंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि हमारा पॉइंट एकदम परफेक्ट बन जाएगा।
तो इस तरह से हमारी placket patti रेडी है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी हमारा फिनिशिंग एकदम परफेक्ट है। ये हमारी फ्रंट साइड है, तो फ्रंट साइड का जो पॉइंट है तो वो भी हमारा एकदम परफेक्ट बनेगा। यहाँ पे हमारी स्टिच भी एकदम परफेक्ट आएगी। यहाँ पे हम ओपन करके भी देख सकते हैं, इसका हम पीछे की साइड का भी फिनिशिंग देख सकते हैं, तो वो भी हमारा पूरा कवर हो जाएगा। और इस टाइप की placket patti बनाने के लिए हमें मेन फैब्रिक में कुछ भी एक्स्ट्रा रखने की ज़रूरत नहीं। हम जो रेगुलर ऑन फोल्ड की साइड कट करते हैं वही हम कट करके इस टाइप की placket patti बना सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।